Hey guys welcome to Wealth Dekho dot com मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to get the LIC IPO for the policy share holder. जी हाँ, तो आज मैं आपको लाइव Zerodha, UpStox और Groww के अंदर बताने वाला हूं। अगर आपको एलआईसी के आईपीओ के अंदर पार्टिसिपेट करना है और उसका जो 10% रिजर्वेशन रखा हुआ है specially for the share holder, तो उसको आप कैसे अवेल कर सकते हैं, जहां पे आपको प्रेफरेंस मिल जाएगी एलआईसी के शेयर को मिलने में। तो जैसे गाइस अभी अपडेट आ चुका है कि एलआईसी का जो आईपीओ ये फोर्थ मई को यहाँ पे लॉन्च होने वाला है और नाइन्थ मई को यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। आईपीओ के प्राइस की बात करूं तो साढ़े नौ सौ से हज़ार रुपये का पर शेयर यहाँ पे जो है रखा गया है। अभी तक लॉट साइड यहाँ पे डिसाइड नहीं किया गया है, लेकिन आप कह सकते हैं बारह से पंद्रह हज़ार रुपये के बीच आपको इन्वेस्टमेंट लगानी पड़ेगी। इसके अलावा अगर मैं कंपनी की वैल्यूएशन की बात करूं तो छह लाख करोड़ की वैल्यूएशन हो जाएगी। प्लस आईपीओ का जो आईपीओ अमाउंट है, गवर्नमेंट आप यहाँ पे पाँच परसेंट से केवल साढ़े तीन परसेंट अपना स्टेक जो है आईपीओ के अंदर निकालने वाला है, जिसके लिए वो 21,000 करोड़ रेज करने वाला है। अब देखिएगा जो 10% रिजर्वेशन है एलआईसी पॉलिसी शेयर होल्डर के लिए, उसके लिए बेसिकली आपको तीन चीजें चाहिए। एक तो आपकी एलआईसी पॉलिसी का जो नंबर है वो यहाँ पे आपको पता हुआ होना चाहिए। सेकंड, आपके पास में पैन कार्ड होना चाहिए, प्लस पैन कार्ड आपके आधार से भी ऑलरेडी लिंक होना चाहिए, और पैन नंबर आपको एलआईसी के साथ में लिंक कराना है। अब ये लिंक कैसे होगा, तो इसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दो लिंक देने वाला हूँ। तो गाइस पहले लिंक पे आपको क्या करना है, इस लिंक के ऊपर आपको अपना जो स्टेटस है वो यहाँ पे चेक करना है। तो सिंपली आपका जो भी पॉलिसी नंबर है वो आपको इंसर्ट करना है। फॉर एन एग्जाम्पल आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, ये मेरा पॉलिसी नंबर है। तो ये मैंने पॉलिसी नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ डाला और अपना पैन नंबर डाला और सिंपली सबमिट के ऊपर क्लिक किया। तो मुझे यहाँ पे इस तरह का जो है इन्फॉर्मेशन आ गया कि आपका जो पैन डिटेल्स है वो ऑलरेडी अवेलेबल है हमारे रिकॉर्ड्स के अंदर। तो ये मैंने खुद ने यहाँ पे लिंक करा रखा था, पहले मेरा लिंक नहीं हो रखा था। इवन, इवन अगर आप देखेंगे तो आपके मैक्सिमम जितने भी फैमिली के अंदर पॉलिसीज होगी उसके अंदर किसी के अंदर भी पैन नंबर लिंक नहीं हो रखा होगा। सो गाइस अगर आपको 10% जो रिजर्वेशन का फायदा उठाना है तो ये कंपलसरी होगा आपकी एलआईसी जो पॉलिसी है वो अपने पैन नंबर के साथ में लिंक होनी चाहिए। अब लेट सपोज गाइस अगर आप अपना स्टेटस चेक करते हो और आपको इस टाइप का मैसेज नहीं मिलता है और लेट सपोज आपका जो पॉलिसी नंबर वो पैन नंबर के साथ में लिंक नहीं है, तो मैं आपको एक को लिंक प्रोवाइड करूंगा। इस लिंक के ऊपर सिंपली आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, अपना जेंडर डालना है, अपनी email ID, PAN number, mobile number और अपना जो भी पॉलिसी नंबर है वो सिंपली यहाँ पे आपको ऐड करना है। अगर आपके पास में चार पांच पॉलिसी है तो उन चार पांच पॉलिसी को आप यहाँ पे ऐड करा सकते हैं, जिससे क्या होगा आपका जो पॉलिसी नंबर है अपने पैन कार्ड के साथ में लिंक हो जाएगा। अब गाइस एक बार जब आपका एलआईसी और अपना जो पैन कार्ड है वो एक बार लिंक हो चुका है, उसके बाद में सिंपली आपको चाहिए एक डीमैट अकाउंट। तो देखिए यहाँ पे मैं तीनों के ऊपर बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग Zerodha के ऊपर चलते हैं, तो ये लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्टली दे दूंगा। तो गाइस यहाँ पे क्या होगा, जैसे अभी तक यहाँ पे ये ओपन नहीं हुआ, चार मई को ओपन होने वाला है। जब आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करके अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपसे तीन से चार कैटेगरी आपसे पूछेगा। फॉर एन एग्जाम्पल जैसे अभी यहाँ पे कैंपस का चल रहा है, तो जैसे मैं अप्लाई के ऊपर क्लिक करता हूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्वेस्टर टाइप में जैसे इंडिविजुअल इन्वेस्टर यहाँ पे सेलेक्ट हो रहा है, तो जैसे एलआईसी का आईपीओ ओपन होगा यहाँ पे दो तीन कैटेगरी और खुलेगी, जिसके अंदर एक के अंदर लिखा होगा as a policy share holder. तो उसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उस कैटेगरी के अंदर सेलेक्ट करके आप आईपीओ के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सिमिलरली गाइस अगर मैं UpStox के अंदर भी बात करूँ तो same kind of the thing यहाँ पे भी होगी कि यहाँ पे बेसिकली जो भी आप आईपीओ के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे इन्वेस्टर टाइप के अंदर एक और कैटेगरी खुल जाएगी, साथ में as a LIC policy share holder और वहां पे आपको कुछ भी नहीं करना, अपना सिर्फ जो है एक यूपीआई आईडी डालना है और यूपीआई मैंडेट कराने के साथ में आप जो है आईपीओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और गाइस सिमिलरली यहाँ पे ग्रो के ऊपर भी सेम चीज काम करेगी कि जो इन्वेस्टर टाइप है इसके अंदर आपको एक और कैटेगरी यहाँ पे मिल जाएगी। अब गाइस ये जो पूरा प्रोसेस है ये काम कैसे करेगा, क्योंकि आपके डीमैट अकाउंट के अंदर ऑलरेडी आपका पैन नंबर लिंक हो रखा है, तो ऑटोमेटिकली जब आप अप्लाई करेंगे as a policy share holder और आपकी पॉलिसी के साथ में लिंक होगा तो वो अपने आप ही यहाँ पे फैच कर लेगा बैकएंड के अंदर कि आप जो है एलआईसी के पॉलिसी शेयर होल्डर है और जो 10% रिजर्वेशन है उसी के अंदर आपकी एप्लीकेशन यहाँ पे अप्लाई होगी। सो गाइस इस तरीके से आप एलआईसी के आईपीओ के अंदर जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं as a policy share holder और यहाँ पे आपको प्रेफरेंस मिल जाएगी एलआईसी के शेयर्स मिलने में। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.